नमस्कार दोस्तों, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पे जहां पे आपको नई रिक्रूटमेंट की अपडेट दी जाती है। अगर आप नए हो तो please do subscribe this channel and press the bell icon for the latest update. तो चलिए आज आप लोगों के सामने मैं केंद्रीय विद्यालय संगठन यानी कि केवीएस में जो वैकेंसी आई हुई है उसकी अपडेट मैं आपको दूंगा। उससे पहले आपको मैं एक बात बता दूं, जो लोग भी जनरल वैकेंसी, जो जनरल वे में एग्जामिनेशन के बाद वैकेंसी आप लोगों को रिक्रूट किया जाता है, वो वैकेंसी नहीं आई हुई है। जो उसके इंतज़ार में यहाँ पे आए हो देखने के लिए, वो इस वीडियो को ना देखें। मैं आपको बता दूं उसके लिए भी आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। अब देखते हैं कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसी आई हुई है, जो लोग भी कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसी में इंटरेस्टेड हैं वो इस वीडियो को देख सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं इसकी क्या लास्ट डेट होने वाली है उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, कब आप अप्लाई कर सकते हो। मैं आपको बता दूं पीजीटी, टीजीटी और पीआरटी सबकी वैकेंसी आई हुई है। म्यूजिक टीचर, ड्राइंग टीचर और भी अलग-अलग पोस्ट वैकेंसी आई हुई है। अगर आप पूरी वीडियो देखोगे तो आपको सारी इन्फॉर्मेशन पता चल जाएगी। तो देखो मैं आ चुका हूं केंद्रीय विद्यालय संगठन के ऑफिशियल वेबसाइट लखनपुर में। आपको देखो यहाँ से लखनपुर देख लेना है, मैं आपको लिंक दे दूंगा या फिर आप खुद गूगल से सर्च करके यहाँ पे पहुंच सकते हो। जब आप नीचे आओगे तो देखो अनाउंसमेंट सेक्शन है, यहाँ पे आपको व्यू ऑल पे क्लिक करना है। जैसे ही आप व्यू ऑल पे क्लिक करोगे तभी आप वैकेंसी को देख पाओगे। देखो ये रही, आज 25 है, यहाँ से आप देख सकते हो दो नए नोटिफिकेशन यहाँ पे रिलीज की गई है। मैं आपको बता दूं यहाँ से आप देख सकते हो एडवर्टीजमेंट फॉर कॉन्ट्रैक्चुअल टीचर 2021 और 22 के लिए। अब देख लेते हैं अपॉइंटमेंट क्राइटेरिया क्या है। तो सबसे पहले मैं अपॉइंटमेंट क्राइटेरिया को डाउनलोड करता हूं, तब हम लोग समझ पाएंगे कि क्या बातें हैं। तो देखो सबसे पहले आप अगर पीजीटी टीचर के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो आपको जो भी विषय है उसमें 50% एटलीस्ट होना चाहिए, बीएड आपका कंप्लीट होना चाहिए और हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में आप पढ़ा सकते हो और कंप्यूटर की बेसिक इन्फॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए। आगे देख लो, अब टीजीटी टीचर के लिए देखो गणित, अंग्रेजी, हिंदी, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और संस्कृत के लिए वैकेंसी आई हुई है। सेम बातें वहाँ पे भी है और यहाँ पे सीटेट अनिवार्य रूप से आपको किया गया है और टीजीटी टीचर में सीटेट को जो है नहीं रखा गया है। अब आगे बढ़ते हैं, पीआरटी टीचर के लिए देखो वैकेंसी आई हुई है, जिन्होंने डीएलएड बीएड कर रखा है, जेबीटी जिस नाम से आप समझते हो इसे, सीटेट अगर आपने 1 टू 5 का पास कर रखा है तो आप अप्लाई कर सकते हो और हिंदी इंग्लिश दोनों में आपकी जो है प्रवीणता होनी चाहिए पढ़ाने में और कंप्यूटर का बेसिक इन्फॉर्मेशन होना चाहिए। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, आप लोगों को टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना है, नीचे कमेंट सेक्शन में उसका लिंक मिलेगा ताकि इसी तरह की अपडेट से आप मिस ना हो जाएं। और एक और बात, आपको जो है पीडीएफ वगैरह सब कुछ वहां पे फ्री में मिलता रहेगा। आगे बढ़ते हैं, देखो टीचर आर्ट एंड क्राफ्ट के लिए म्यूजिक टीचर की भी वैकेंसी है, स्टाफ नर्स की भी वैकेंसी है, यहाँ से आप देख सकते हो, और कंप्यूटर इंफ्रास्ट्रक्चर की भी वैकेंसी आई हुई है। तो आप जिस चीज़ में कैपेबल हो वहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो। देखो, साक्षात्कार या परीक्षा हेतु आपको सारे खर्च खुद से करने होंगे, यहाँ पे आपको कोई भी पैसा नहीं मिलने वाला है और आवश्यकता पड़ने पे ही जो है अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा। ये हो सकता है आपका ऑनलाइन इंटरव्यू हो जाए। आगे बढ़ते हैं। परीक्षा साक्षात्कार में उपस्थित होने के पूर्व यह सुनिश्चित कर लें कि आप जो है बिल्कुल सारे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को कंप्लीट करते हो, नहीं तो आपको शामिल नहीं किया जाएगा। एक और बात, आपको जो है परीक्षा की तिथि इसी वेबसाइट से मिल जाएगी। और एक और बात, आपको अपना आवेदन और सभी जो आपके डॉक्यूमेंट हैं वो विद्यालय में जमा कराना होगा। तो ये बातें थी। अब मैं बढ़ता हूँ वहाँ से जो एडवर्टीजमेंट ये रही, कॉन्ट्रेक्चुअल टीचर अपॉइंटमेंट क्राइटेरिया हम लोगों ने देख लिया। अब देखते हैं एडवर्टीजमेंट क्या है इसका। देखो, मैं इस पर क्लिक करूंगा and you have to wait for a few seconds, then it will be opened. थोड़ी सी वेट कर लेना और ये फिर आपको खुल जाएगी। थोड़ी सी वेट, जी हाँ, ये खुल गई। अब देखो यहाँ पे अंशकालीन संविदा पे, संविदा मतलब होता है कॉन्ट्रैक्चुअल, हिंदी में है ये वर्ड, इसलिए कंफ्यूज मत होना है। तो ये सारी वैकेंसी है, 18 से 65 वर्ष अगर आपकी एज है तो आप अप्लाई कर सकते हो और लास्ट डेट जो है 12 फरवरी तक है। और यहाँ से देख सकते हो आप वेबसाइट से आवेदन प्राप्त कर सकते हो, तो थोड़ी सी वेट कर लेना और वेबसाइट को आप देखते रहें तो आपको जो परीक्षा तिथि है और साक्षात्कार की डेट वो पता चल जाएगी। अगर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब this channel.